अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। ये गोल्ड का चार्ट है, 1913 डॉलर के आसपास गोल्ड प्राइसेस चल रहे हैं। कल ये जो एक बड़ा सा कैंडल आप देख रहे हो, ये कैंडल है डेटा के टाइम का कैंडल, जब advance non farm payroll numbers आए थे। Advance non farm payroll number shockingly बहुत ज़्यादा हाई आए थे, जिसकी वजह से मार्केट ने ज़बरदस्त क्रैक दिया। उसके बाद वापस से दो तीन डेटा और आए। एक डेटा तो थोड़ा सा पॉजिटिव भी था। ज़्यादा मार्केट ने एक ही कैंडल में अपना सारा काम कर दिया, आप ये देख सकते हो। 1927 से 1902, 25 डॉलर की एक कैंडल थी thanks to the data. But उसके बाद आप देख सकते हो पूरे एक कैंडल में 25-26 डॉलर का काम हुआ। उसके बाद तो फिर एक डेटा और आया था साढ़े सात बजे, ये साढ़े छः साढ़े सात की कैंडल है। उसके बाद थोड़ा सा हलचल और हुई और उसके बाद तो आप देख सकते हो 1910 से लेके 1907 1906 के कैंडल्स ही बन रही हैं। तो अगेन यही पैटर्न हम देख रहे हैं काफ़ी दिनों से कि डेटा आता है तो ज़बरदस्त उछाल आता है या ज़बरदस्त क्रैश आता है और फिर हमारा जो गोल्ड प्राइसेस या silver प्राइसेस हैं एक तरफ टिक जाते हैं। अब आज जो है, आज कल से भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट डेटा है। आज है average hourly earnings, non farm employment change, unemployment rate. छः बजे डेटा है आज। इंशाल्लाह हम लाइव स्ट्रीम करेंगे आज छः बजे से पहले ही मैं लाइव स्ट्रीम शुरू कर दूंगा। तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, ताकि लाइव स्ट्रीम का जो नोटिफिकेशन है आपको फ़ोन पे मिल पाए। बाकी अभी का रेजिस्टेंस और सपोर्ट क्या है देख लेते हैं। गोल्ड का 1922 सपोर्ट रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर जाता है और सस्टेन करता है तो ध्यान रखिएगा सस्टेन करने की ज़रूरत है। 1922 के ऊपर सस्टेन करता है तो 1930 और 40 तक जा सकता है। 1900 का सपोर्ट है, 1900 टूटता है और नीचे जाता है तो 1890 तक गोल्ड विजिट कर सकता है। फ़िलहाल गोल्ड वीक जोन में है तो रखिएगा ख्याल। चांदी पर आते हैं, चांदी में भी यही हाल है। चांदी में भी आप ये देख सकते हो, ये कैंडल है तेईस बीस से लेके बाईस पैंसठ तक की एक कैंडल है। उसके बाद एक डेटा और आया था, जैसे कि मैंने बताया साढ़े छः साढ़े साढ़े सात बजे बाईस इक्यावन तक के लोज बनाए, उसके बाद अटक गया। यहाँ पे पूरा आप ही देख सकते हो बाईस बासठ से लेके सिर्फ बाईस तिहत्तर तक ये जो आठ दस घंटे काम हुआ है, उसके बाद से इनफैक्ट बारह तेरह घंटे जो काम हुआ है सिर्फ दस सेंट की रेंज में ही हुआ है। तो ये थोड़ी सी मसला चल रहा है गोल्ड silver के अंदर रेंज का। डेटा के टाइम पे ही सिर्फ रेंज आ रही है, उसके बाद कुछ हिल भी नहीं रहा है। आज का रेजिस्टेंस है बाईस डॉलर अस्सी सेंट का। यस, थोड़ा सा ही रेजिस्टेंस है।
बाईस अस्सी के ऊपर जाके सस्टेन करता है तो तेईस डॉलर तक एक बार जा सकता है। सपोर्ट है आज का बाईस पचास का, बाईस पचास के नीचे बाईस बीस तक एक बार जा सकता है। ट्रेंड इसका भी वीक है, जिस तरीके से बड़े बड़े कैंडल बनाए हैं ये वाले, उसकी वजह से ट्रेंड वीक हो गया है। ये कल के लेवल्स हैं आपकी स्क्रीन पे, इकहत्तर डॉलर का सपोर्ट था, नीचे गया बट उसके बाद ज़बरदस्त ऊपर भी आया है। अभी जो है पॉजिटिव जोन में बस एंट्री होने वाली है बिकॉज रेजिस्टेंस जो है बहत्तर पचास का इंटैक्ट है। सपोर्ट है आज का इकहत्तर डॉलर, ट्रेंड जो है फ्लैट है। इवन दो इतना ज़्यादा विजिट कर लिया है इसने, पूरे चक्कर लगा लिए हैं ये बहत्तर तीस से लेके सत्तर बीस, बट अनफॉर्चुनेटली ये जो क्रैश आया था ये डेटा के टाइम पे साढ़े छः बजे आप ये देख सकते हो क्रैश आया, उसके बाद इन्वेंट्री आई। ये इन्वेंट्री के बाद जो ज़बरदस्त तेज़ी आई है उसने पूरा का पूरा जो इनकी लॉसेज हुए थे, ये जो कैंडल लॉस हुआ था वापस से ऊपर ऑलमोस्ट भर दिया है, इनफैक्ट हाई की तरफ जा रहा है, तो इसलिए ज़्यादा ट्रेंड में चेंज नहीं है। अब आते हैं यूरो पे। यूरो 800 का सपोर्ट था कल हमारा, 833 तक गया था, अभी के लेवल चेंज है। आज का रेजिस्टेंस है 940 का, सपोर्ट है 870 का। ट्रेंड फ्लैट टू पॉजिटिव क्या कहा जा सकता है, अच्छी एक तेज़ी आई है रिकवरी नीचे से। एक बार 930 ब्रीच करे तो और ज़्यादा अच्छी पॉजिटिविटी देखने को मिल सकती है। फ़िलहाल फ्लैट टू पॉजिटिव है, ऑलमोस्ट पॉजिटिव ही कहना चाहूँगा मैं इसे, बट एक 900 के ऊपर निकलेगा तो ज़्यादा बेटर यूरो में तेज़ी आएगी। यह है कल के लेवल्स। रेजिस्टेंस है आज का 2760 का और सपोर्ट है आज का 2700 का। ट्रेंड इसका अभी भी फ्लैट है तो रखिएगा ख्याल। बाकी शाम को लाइव स्ट्रीम करेंगे। अगर आप पेड सिग्नल्स लेना चाहते हो, Market Commentary लेना चाहते हो तो मेरी वेबसाइट पे जानकारी अवेलेबल है। कुछ दिक्कत आती है आपको, कुछ डाउट है तो मेरी टीम के साथ आप व्हाट्सएप भी कर सकते हो, नंबर डिस्क्रिप्शन में है। लाइव डेटा और ब्रेकिंग न्यूज़ का अपडेट मैं टेलीग्राम और Twitter पे देता हूँ, दोनों का जो एड्रेस आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।